Hello everyone, welcome to my YouTube channel Minakshi Maths Classes. कई दिनों से बच्चे बोल रहे थे कि मैम आप चैप्टर नाइन करा दें, तो आज हम नाइन्थ चैप्टर स्टार्ट करेंगे। डीएवी में सिक्स क्लास है जो आपकी, उसमें नाइन्थ चैप्टर है आपका लाइन सेगमेंट्स। ठीक है, अब जब हम चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं तो सबसे पहले हमें चैप्टर का नेम क्लियर होना चाहिए, लाइन सेगमेंट्स। मीन्स आपको ये पता होना चाहिए कि लाइन सेगमेंट्स कहते किसको हैं। ठीक है, तो आपकी बुक में स्टार्टिंग में ही यहाँ पर ये Introduction में ही ये दिया है, we know that. We know that means एक डेफिनेशन दी है, यहाँ से अ से स्टार्ट होके, ठीक है, लास्ट तक ये डेफिनेशन है। मैंने नोट्स में भी आपको लिखवाया है, मैं आपको बता दूंगी वहाँ से, एक बार इस बुक में से थोड़ा सा रीड करेंगे। We know that a line segment is a portion of line, it has two end points, it has a definite length. अब यहाँ पर देखो क्या है, अ, यहाँ मैं आपको नोट्स में से बताती हूँ एक बार। हाँ जी, वहीं बुक मैंने कुछ अलग से नहीं किया है, आपका जैसे बुक में लिखा है वहीं से एज it is लिया है, ताकि आपको, क्योंकि जिस टाइम आप पढ़ोगे तो आप बुक की ही हेल्प लोगे। ठीक है, तो यहाँ पर देखो लाइन सेगमेंट में क्या लिखा है, a line segment is a portion of line, कि एक कंप्लीट आपको लाइन दी हुई होगी। अब आप ये देखो कि जब मैंने आपको चैप्टर नंबर एट करवाया था, इंट्रो, अ, कोड, ये ज्योमेट्री वाला जो आपको चैप्टर करवाया था मैंने, chapter eight, अ, बेसिक ज्योमेट्रिकल कंसेप्ट्स जिस टाइम मैंने आपको करवाया था, तो वहाँ पर एक बार मैं आपको दिखा देती हूँ। ये, ये देखो, ये आपका चैप्टर नंबर एट था। तो जो स्टार्टिंग में ही था आपके पास, उसमें क्योंकि चैप्टर का नेम ही है बेसिक ज्योमेट्रिकल कंसेप्ट्स, ठीक है, ये स्टार्टिंग में ही आपको दिया गया था कि ल-, अ, पॉइंट क्या होता है, लाइन क्या होती है, रे क्या है, और यहाँ पर लाइन सेगमेंट क्या है। ठीक है, तो यही, क्योंकि हमारा ये, ये एट्थ चैप्टर में उन्होंने आपको जो बेसिक ज्योमेट्रिकल कंसेप्ट्स हैं वो बताए हैं। अब हर एक च-, अ, पो-, अ, मतलब एक टॉपिक उठा के एक एक आगे आपका चैप्टर बना दिया, अगर उसको पूरा डिटेल में पढ़ाया, तो जो आपका चैप्टर नंबर नाइन है लाइन सेगमेंट, वो इसके ऊपर डिपेंड है। ठीक है, अब मैं आपको यहाँ पर ये थोड़ा सा आपको क्लियर होना चाहिए, क्योंकि जब आप चैप्टर पढ़ रहे हो तो आपको पता होना चाहिए लाइन क्या होती है, रे क्या होती है और लाइन सेगमेंट क्या होता है। ठीक है, तो एक बार थोड़ा सा जल्दी से एक बार इसको समझ लो। A line is a straight path which extends endlessly in both direction, so it has no end points. अब आप ये देखो कि, अ, जो लाइन होती है वो क्या होता है, एक स्ट्रेट पाथ होता है। स्ट्रेट का मीनिंग है बिल्कुल एक सीधी, सीधा जाना चाहिए, वो ऐसे नहीं कि कभी ऊपर गया कभी नीचे गया, ऐसे नहीं, बिल्कुल एक सीधा पाथ होना चाहिए। देखो राइट में आप जाओगे बिल्कुल इसी लाइन पे जाओगे और इ-, इधर लेफ्ट में भी जाओगे, तो मीन्स उसकी क्या है, डायरेक्शन बिल्कुल सेम रहती है।
A line is a straight path, तो एक स्ट्रेट पाथ है, extend endlessly in both direction. इसको देखो यहाँ पर एक ये एरो बनाया हुआ है, इधर भी और इधर भी, ठीक है। इसका मीनिंग क्या हुआ कि ये वैसे तो आगे जा रहा है, ठीक है, ये आगे चलता जा रहा है, लेकिन उसको क्या है, अब ऐसा तो है नहीं कि हम इसको आगे जाते जा, मतलब जाता रहे जाता रहे, उसको स्टॉप करने के लिए यहाँ पर एरो लगा देते हैं। इसका मीनिंग यही होता है कि आप इसको दोनों स-, दोनों डायरेक्शंस में जितना आगे बढ़ाना चाहो आप बढ़ा सकते हो, ठीक है। जिसमें दोनों तरफ एरो है वो तो क्या है, लाइन, ठीक है। जिसमें दोनों तरफ एरो है उसको हम क्या बोलेंगे, लाइन। रे में क्या होता है, रे में क्या होता है, a ray has one end point and it extends endlessly in one direction. Ray में क्या होता है, देखो इसमें यहाँ पर एक डॉट है, मीन्स पॉइंट है, और एक तरफ ये आगे एक्सटेंड हो रहा है, यहाँ पर एरो मीन्स ये आगे बढ़ता जा रहा है। तो याद रखना है, ज़्यादा डिटेल में नहीं कराऊंगी, जब चैप्टर आएगा रहेगा तो वहाँ देखेंगे। रे में क्या है, यहाँ पर एक पॉइंट है, ठीक है, एक एंड पॉइंट होता है, जहाँ पर ये डॉट है इसको हम क्या बोलेंगे, एंड पॉइंट। और ये एक डायरेक्शन में इसको एंडलेसली एक्सटेंड कर सकते हैं, मीन्स यहाँ राइट हैंड साइड हम जितना जाना चाहें जा सकते हैं, ठीक है। कोई ज़रूरी नहीं है राइट में, अगर लेफ्ट में लेके जाना चाहो मीन्स ऐसे होता कि एक पॉइंट होता और उसको, अ, लेफ्ट में जहाँ तक कोई भी डायरेक्शन हो सकते हैं, सिर्फ एक डायरेक्शन। लेकिन अब हमारा चैप्टर क्योंकि नाइन्थ हमारा लाइन सेगमेंट है तो हमारे लिए ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। देखो क्या है, a line segment is a portion of line, it has two end points, it has a definite length. यहाँ देखो इसमें क्या होता है, दो एंड, यहाँ, यहाँ पे भी डॉट है और यहाँ पर भी डॉट है, ठीक है। ये क्या है, एक पोर्शन ऑफ लाइन है। आप ये देखो जैसे पूरा ये लाइन है, अब मैंने क्या किया इसमें से यहाँ से ए और बी इतना उठा के यहाँ रख दिया ऐसे, ठीक है। तो ये क्या है, जैसे आप कोई एक मान लीजिए कि आप एक लंबा सा एक थ्रेड है बहुत लंबा, आप उसमें से थोड़ा सा पीस ऐसे कट करके अलग रख लेते हो, ठीक है। तो लाइन सेगमेंट में से उसका हमने क्या ले लिया, एक पोर्शन ले लिया है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये यहाँ से स्टार्ट हुआ पी से और यहाँ पर क्यू पर एंड हो गया, या फिर क्यू से स्टार्ट होके कहाँ पर एंड हो गया, पी पर। तो इसके टू एंड पॉइंट्स होते हैं, ये भी एंड पॉइंट और ये भी, ठीक है। और इसकी it has a definite length, means इसका मीनिंग ये हुआ, डेफिनेट लेंथ का मीनिंग आपको पता होना चाहिए कि क्या होता है कि अगर आप, आप एक स्के-, स्केल ले लो, रूलर बोलते हैं जिसको, ठीक है, अगर आप उससे इसकी, अ, लेंथ को मेज़र करना चाहो तो आप मेज़र कर सकते हो। मैं आपको बता देती हूँ, आपकी बुक में ये 2.5 है, ठीक है, 2.5 इसकी लेंथ दी हुई है। तो यहाँ से आपको क्लियर हो गया होगा। अब वापस आ जाते हैं हमारे चैप्टर नंबर 9 पर, ठीक है, चैप्टर नंबर 9। अब यहाँ से क्लियर हो गया है, a line segment is a portion of line, it has two end points. तो देखो यहाँ पर ये लाइन है, ठीक है, यहाँ पर ये जो पॉइंट है इसका नेम पी रखा हुआ है और इस पॉइंट का नेम क्या रखा हुआ है, क्यू। यहाँ पर डॉट ना दिखा के ऐसे कट लगाया गया है, लेकिन वो भी पॉइंट को ही इंडिकेट करता है, ठीक है। ये पी है और ये क्यू, ये पूरी लाइन थी। अब मैंने इसमें से इसका ये पोर्शन ले लिया, ठीक है, इसको मैंने यहाँ पर दोबारा से बना दिया, ये पी और यहाँ पर ये क्यू। तो इसको हम क्या बोलेंगे, लाइन सेगमेंट। इसमें यहाँ पर दो एंड पॉइंट होते हैं, इस एंड पॉइंट का नेम है पी और इस एंड पॉइंट का नेम है क्यू, ठीक है। और इसकी एक डेफिनेट लेंथ है। डेफिनेट लेंथ का मीनिंग क्या है कि अगर आप स्केल लेकर इसकी लेंथ को मेजर करना चाहो तो कर सकते हो। जैसे यहाँ पर इसकी लेंथ कितनी दी हुई है, आप ये देखो, ये फाइव, ठीक है, ये क्या होता है फाइव, और उसके आगे छोटे कितनी स्टिक है यहाँ पर, one two three four five, ठीक है, तो फाइव पॉइंट फाइव। एक और चीज़ आपको देखो, जब आप लाइन सेगमेंट का पढ़ रहे हो तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपको स्केल को भी आपको पढ़ना आना चाहिए। मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ। हाँ जी, वाइट पेपर, और यहाँ देखो, अब आपको स्केल अच्छे से नजर आ रहा होगा, ठीक है। मैं पेंसिल ले लेती हूँ। यहाँ देखो, जैसे ये यहाँ कई बच्चे क्या गलती करते हैं कि वो इस, ये तो जैसे वन है, ठीक है, तो वो यहाँ, वो ये सोचते हैं कि स्केल यहाँ से स्टार्ट हुआ वन से, लेकिन ऐसा नहीं है। ये बिल्कुल स्टार्टिंग में जो आपके पहले आपको डार्क ब्लैक लाइन दिखती है, यही आपका क्या होता है, ये ज़ीरो होती है, ठीक है। ये क्या होती है, ज़ीरो। तो हम जो भी कुछ मेज़र करते हैं हमें यहाँ से मेज़र करना चाहिए। जैसे अब ये या अगर वन सेंटीमीटर कहेगा तो यहाँ से लेकर यहाँ तक का, टू सेंटीमीटर तो आप टू तक आ जाओगे, थ्री सेंटीमीटर यहाँ तक। अगर बोलेगा थ्री पॉइंट फाइव, अगर उन्होंने बोला थ्री पॉइंट फाइव तो थ्री से पॉइंट फाइव मीन छोटी फाइव स्टिक, ये थ्री यहाँ तक का और छोटी फाइव स्टिक मीन्स थ्री और फोर के बीच में, तो ये ये वाली लाइन आपको दिख रही होगी, ठीक है। यह खैर मैं आपको जहाँ पर भी हमें दोबारा से मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी जहाँ पर हमें लाइन सेगमेंट्स ड्रॉ करने होंगे, ठीक है। अभी फ़िलहाल हमें, क्योंकि ये मैंने आपको डेफिनेशन बता दिया लाइन सेगमेंट क्या होता है, ठीक है। और कोई भी बच्चा ये ना सोचे कि मैं सिर्फ वर्कशीट्स कर लूँ तो मैं आ, मुझे सारे चैप्टर की डिटेल नॉलेज हो जाएगी, ऐसा नहीं है। जो आपके चैप्टर वर्कशीट से पहले जो इतना सारा बेसिक्स दिया होता है, अगर आप वो अच्छे से पढ़ोगे तभी आपको आगे का पूरा चैप्टर अच्छे से क्लियर होगा, ठीक है। अच्छा, यहाँ ये हो गया। अब इसके बाद देखो ये इंपॉर्टेंट है, ये क्या दिया हुआ है, now answer the following questions. यहाँ कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, हमें इनके आंसर देने हैं, ठीक है। ये मैं ये जैसा यहाँ पर बना हुआ है, मैंने ऐसा ही यहाँ पर ये जो पेजेस पर जहाँ पर अपना अपना काम करते हैं यहाँ पर भी बनाया है, तो हम यहीं से ही करेंगे, ठीक है। ये आपका पेज नंबर 147 पर है, मैंने यहाँ लिख दिया है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। पहला है हमारे लिए, how many line segments are there in each of the following figures, name them, ठीक है। अब यहाँ पर दो फिगर दी हुई हैं, ये इस फिगर का नेम दिया है स्मॉल ए और इस फिगर का नेम दिया है स्मॉल बी, ठीक है। अब हमें करना क्या है, अब आपको बताना है कि यहाँ पर लाइन सेगमेंट्स कितने हैं, ठीक है। मीन्स ये दो क्वेश्चन हो गए हैं, ठीक है। अब आपको अच्छे से दिख रहा होगा, मीन्स पहले हम ये वाला क्वेश्चन करेंगे। अब इन्होंने बोला है हाउ मेनी, एक second, how many line segments are there in each of the following figure, कि इसमें लाइन सेगमेंट्स कितने हैं। अभी यहाँ पर एक बार इधर देखो, लाइन सेगमेंट क्या होता है, Portion of a line means ऐसे आपका एक स्ट्रेट पाथ होगा और दोनों तरफ आपके क्या होंगे, एंड पॉइंट, जैसे ये पी और ये क्यू, इसको हम क्या बोलते हैं, लाइन सेगमेंट। लाइन सेगमेंट क्या होगा, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर, ठीक है। क्या होगा लाइन सेगमेंट, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, इसको हम क्या बोलेंगे, लाइन सेगमेंट, ठीक है। तो अब आप ये देखो, इस फिगर को देखकर आपको बताने कि लाइन सेगमेंट्स कौन कौन से हैं, ठीक है, और कितने हैं। तो पहले तो मैं यहाँ लिखूंगी लाइन सेगमेंट कौन कौन से आएंगे, लाइन सेगमेंट्स, ठीक है। तो यहाँ से हम देखो, अगर मैं पी पॉइंट से स्टार्ट करूँ, ठीक है, हम मैं देखो इसको करने का बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन जिससे आपका बिल्कुल सारा क्लियर हो जाए मैं आपको वो बताऊंगी। अगर मैं मान लो यहाँ इस पी पॉइंट पर खड़ी हूँ, ठीक है, एक देखो एक दोस्त है जिसका नेम है पी, ये पी का घर है, ये क्यू का घर है यहाँ पर, ये इस पॉइंट पर एस का घर है और इस पॉइंट पर आर का घर है, ठीक है। पी को जाना है क्यू पर, ठीक है, पी से स्टार्ट होकर कहाँ पर गए, क्यू पर। तो देखो लाइन सेगमेंट हुआ या नहीं, एक पॉइंट से ही लेकर दूसरे पॉइंट तक, ठीक है। जब दो पॉइंट्स होते हैं उनके बीच वाली जो चीज़ है उसको क्या बोलते हैं, लाइन सेगमेंट। तो पहला आपका बनेगा पी क्यू, पी क्यू, ठीक है। अब ऐसे ही देख लो एक बार, या तो ऐसा हो सकता है कि पी से क्यू पर चले जाएं, ठीक है, और क्या हो सकता है पी से कहाँ आ जाए, एस पर, ठीक है। तो ये भी आपका एक लाइन सेगमेंट हो जाएगा। देखो मैं आपको ना ऐसे बताती हूँ, अगर मैं ऐसे रख दूँ, ठीक है, पी से क्यू, ठीक है, ये पी से क्यू ऐसे, ठीक है, ये भी क्या होगा, लाइन सेगमेंट। अगर मैं ऐसे रख, रख दूँ, ऐसे पी से स्टार्ट होकर कहाँ तक गया ये, ये पॉइंट के नीचे कौन सा है, एस, तो ये क्या हो जाएगा, पी एस, तो मैंने यहाँ रख दिया। और बताओ पी से कौन सा हो सकता है, पी से लेकर आर तक, ठीक है, ये लाइन सेगमेंट हो गई। ये कहाँ कौन से पॉइंट से स्टार्ट किए थे, पी से, P Q P S P R, P से क्यू, पी से एस और पी से आर, ठीक है, हो गया, ये हो गया। अब ये तो मैंने पी पॉइंट से स्टार्ट होने वाले बनाए, ठीक है, क्लियर। अब, अब आप ये देखो जो आपके इंग्लिश के अल्फ़ाबेट होते हैं वो कैसे हैं, P Q R and S, ठीक है। पी पॉइंट से स्टार्ट होने वाले मैंने सारे लिख दिए हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है क्यू, मैं क्यू से देख लेती हूँ। अब अगर कोई क्यू पर खड़ा है, ठीक है, क्यू से कौन कौन से हो सकता है, क्यू से पी, ठीक है। अब आप एक चीज़ ये देखो, यहाँ कंफ्यूज नहीं होना है। देखो जैसे पी से क्यू पर आ गए, ठीक है, या फिर क्यू से पी पर वापस चले गए, तो ये कोई अलग चीज़ नहीं है। एक बार इसको क्लियर करो कि इसमें बहुत सारा डाउट होता है बच्चों को। अगर आप पी से क्यू जाओ तो आप इसको पी क्यू भी लिख सकते हो, ठीक है, या फिर आप क्यू से पी पर चले जाओ, आप इसको क्यू पी भी लिख सकते हो। ये एक ही चीज़ है, चाहे आप पी क्यू लिख लो या आप क्यू पी लिख लो, एक ही चीज़ है, इसको दो बार लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो अब मैं जब क्यू से स्टार्ट कर रही हूँ तो क्या मुझे क्यू से पी पर लिखना पड़ेगा? नहीं, वो लिख चुकी हूँ।
क्यू से पी लिख चुके हैं। तो और देखो क्यू से एस पॉइंट तक जाया जा सकता है, ठीक है। देखो एक क्यू पर घर है एक फ्रेंड का, एक का एस पर है और एक का आर पर। तो क्यू जगह पर रहने वाले फ्रेंड को अपने एस जगह पर रहने वाले फ्रेंड के घर जाना मीन्स क्यू एस। तो ये हमारा क्या बन जाएगा, एक लाइन सेगमेंट क्यू एस, ठीक है, क्यू से एस। तो ऐसा भी हो सकता है कि क्या पता है कभी ऐसा हो कि क्यू ये जो क्यू फ्रेंड है उसको एस के घर ना जाना हो, उसको डायरेक्ट आर के घर जाना हो, तो क्या बनेगा क्यू आर, ठीक है, क्यू आर डायरेक्ट हो जाएगा। तो ये हम क्या लिखेंगे इसको, क्यू आर, ठीक है। अब देखो क्यू के अलावा तीन ही पॉइंट थे, क्यू से पी, क्यू से एस और क्यू से आर, तो सारे हो गए। क्यू, क्यू पी को यहाँ पर पी क्यू लिख दिया था, वो एक ही बात है, ठीक है, ये हो गए। अब इसके देखो क्यू से स्टार्ट होने वाले वो भी मैं सारे लिख चुकी हूँ। उसके बाद टर्न है आर की, ठीक है, आर की अल्फाबेटिकली लिख रखा है मैंने पी क्यू आर एस। अब आर से देखो, आर से कहाँ पर जा सकते हैं, देखो आर पर रहने वाला फ्रेंड आर से पी पर जा सकते हैं, देखो आर से पी, ठीक है, आर पी एक लाइन सेगमेंट है। देखो कहीं ऐसा तो नहीं है कि इसका उल्टा लिखा हुआ, पी आर कहीं पर लिखा पड़ा हो, ये लिखा हुआ है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आर से पी आप लिख चुकी हो, ये देखो आर पी उल्टा लिखा हुआ, मीन्स इसको दोबारा लिखने की जरूरत नहीं है। आर से क्यू ये लिखा हुआ है, आर से क्यू, ठीक है, are to Q भी लिखा हुआ है, तो सिर्फ एक यहाँ सिर्फ रह जाएगा हमारे पास आर से लेकर एस तक, ठीक है। देखो आर एस कहीं पर भी नहीं होगा। आपको ये पता होना चाहिए कि जिस पॉइंट से आप स्टार्ट कर रहे हो ना, उसके अलावा जितने भी बचे हुए पॉइंट आपको सब पर जाना है। आर से पी पर भी जाना है, ठीक है, आर से क्यू पर भी जाना है और आर से एस पर भी जाना है। लेकिन जो आर पी है वो पहले ही लिखा जा चुका है, देखो आर पी, आर से क्यू वो भी पहले लिखा जा चुका है, आर से क्यू। अब आर से एस, आर से एस कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ है, तो आर एस, ठीक है, एस आर लिख दो, आर एस लिख दो, एक ही बात है। अगर आप एस आर लिखते हो या फिर आर एस, वो एक ही चीज़ है। अगर आपको बुक में एस आर लिखा मिले तो कोई कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, एस आर और आर एस एक ही बात होती है, ठीक है, क्लियर है। तो अब यहाँ से देखो हमारे कितने लाइन, बस इसके अलावा और कुछ नहीं हो सकता, ये भी हो चुका है। लास्ट में एक पॉइंट बचता है एस, ठीक है, एस से पी पहले ही लिख चुके हो, एस से क्यू ये लिख चुके हो, एस से आर, मीन्स लास्ट पॉइंट को देखने की जरूरत ही नहीं होती, ठीक है, वो तो पहले ही इंक्लूड हो गए होंगे। तो टोटल लाइन सेगमेंट्स कितने बने हैं यहाँ पर, one two three four five six. तो मैं यहाँ लिख देती हूँ, ब्रैकेट में मैंने लिख दिया लाइन सेगमेंट्स कितने हैं, सिक्स, ठीक है, क्लियर हो गया होगा ये आपको। अब नेक्स्ट है हमारा, ध्यान से, बिल्कुल ध्यान से समझने के क्वेश्चन है, कोई जल्दबाजी नहीं करनी है, क्योंकि ये ऐसे चैप्टर हैं जो आपको पूरा, जब तक आप मैथ्स पढ़ोगे आपको पता नहीं किस जगह ये छोटी से छोटी चीज़ों की बार बार जरूरत पड़ जाएगी, ठीक है। अब बी पार्ट करते हैं, ठीक है, इसमें से लाइन सेगमेंट लिखने हैं मुझे, लाइन सेगमेंट्स, ठीक है, काउंटिंग में जितने होंगे वो जब तक नहीं पता चल सकता, पहले सारे फाइंड करने पड़ेंगे, फिर उनको काउंट करके यहाँ लिख देंगे। ठीक है, हाँ जी, अब यहाँ से देखो A B C D E, तो मैं यहाँ लिख देती हूँ ए बी सी डी और ई, ये है ना मेरे पास point A B C D E. तो हम स्टार्ट किससे करेंगे, ए से। ठीक है, यहाँ से ए से स्टार्ट किया, ए से देखो कहाँ कहाँ जा सकते हैं। यहाँ पर पांच फ्रेंड है, ए पहले फ्रेंड का नेम है ए, दूसरे फ्रेंड का नेम है बी, सी, डी और ई, ये पांच फ्रेंड हैं। अब ये सारे ही आपस में फ्रेंड है, तो ऐसे मीन्स एक दिन ऐसा हुआ कि ए जो फ्रेंड है वो अपने फ्रेंड के घर जाना चाहता है, उसका मन नहीं लग रहा है, उसको अपने किसी ना किसी फ्रेंड के घर जाना। तो देखो क्या होगा, ए बी के पास जा सकता है, तो लाइन सेगमेंट क्या बनेगा, ए बी। ठीक है, देखो ऐसा कुछ नहीं होता कि ये फ्रेंड्स हैं समथिंग, ये सिर्फ इसलिए बोलते हैं कि ताकि आपको, क्योंकि आप बहुत सिक्स क्लास में एक बच्चा बहुत छोटा होता है, उसको समझाने के लिए हमें मीन्स थोड़ा सा रियल लाइफ से उसको हम रिलेट करते हैं ताकि बच्चे को क्लियर हो जाए। ठीक है, ए से बी एक लाइन सेगमेंट है, तो हम इसको लिखेंगे ए बी। ठीक है, ए जो फ्रेंड है वो अपने, उसके पास देखो कितनी ऑप्शन है, ए के पास कितनी ऑप्शन है, उसका मन नहीं लग रहा, चाहे वो अपने बी फ्रेंड के घर चला जाए, चाहे सी फ्रेंड के घर चला जाए, चाहे डी फ्रेंड के, या फिर ई। तो ए या तो बी के घर जा सकता है, मीन्स ए बी लिख दिया। ए सी के घर भी जा सकता है, ए सी, ए डी के घर भी जा सकता है, ए डी, और ए ई के घर भी जा सकता है, ए ई। ठीक है, ये तो हो गए ए अपने जितने फ्रेंड्स के घर जा सकता था वो हमने सारे लिख दिए, A B, A C, A D और ए ई। ठीक है, अब दूसरा देखो, अब, अब की, अब की बार बी की टर्न है। ठीक है, अब की बार ये जो बी है इसकी टर्न है कि वो अपने किस किस फ्रेंड के घर जा सकता है। ठीक है, अब आपको एक, एक चीज़ और होनी चाहिए कि बिल्कुल एक स्ट्रेट होना चाहिए रास्ता। अब बी से देखो, बी या तो अपने ए फ्रेंड के घर आ सकता है, ठीक है, कहाँ, यहाँ से देखो ये बी है, या तो वो अपने ए फ्रेंड के घर आ सकता है, लेकिन वो तो लिखा पड़ा है बी ए, ए बी लिख लो या बी ए लिख लो, एक ही बात है, मीन्स ये दोबारा नहीं लिखना है। बी और कहाँ जा सकता है, बी सी के पास जा सकता है। ठीक है, तो हम यहाँ लिखेंगे बी सी। ठीक है, मैंने लिख दिया बी सी। ठीक है, क्या देखो बी ए पर जा सकता था, वो लिखा हुआ है बी ए, बी सी पर जा सकता था तो वो मैंने लिख दिया बी सी। क्या बी डी पर जा सकता है, बी डी नहीं, ये तो है ही नहीं रास्ता। क्या बी ई के घर जा सकता है, नहीं, यहाँ तो सीधा रास्ता है ही नहीं, तो ये नहीं लिख सकते। ठीक है, बी की भी टर्न आ चुकी है। अब देखो सी, ठीक है, सी कहाँ कहाँ जा सकता है, यहाँ इस सी पॉइंट से देखो, सी के यहाँ इस सी पॉइंट से कहाँ कहाँ जाया जा सकता है, या तो सी बी के घर आ सकता है, देखो लिख, वो लिख चुके हैं सी बी। ठीक है, ये जो सी है या तो वो ए के घर आ सकता है, ये देखो सी ए, लेकिन सी ए भी लिख चुके हैं पहले। ठीक है, या फिर ये सी कहाँ जा सकता है, डी पर, तो यहाँ लिख दो सी डी, ठीक है। अब सी की भी टर्न आ चुकी है। नेक्स्ट है डी। अब डी से देखो, यहाँ पर डी, डी से कितने रास्ते जाता है, या तो डी जा सकता है सी के पास, या डी जा सकता है ए के पास, या डी जा सकता है ई के पास, ठीक है। तो डी से देखो, डी से सी, क्या कहीं ऐसा तो नहीं है पहले लिखा जा चुका हो, डी सी या सी डी कहीं पहले लिखा हो, ये तो कोई लिखा पड़ा है, ये नहीं लिखना दोबारा। तो डी से ए देखो, डी ए कहीं लिखा हो, डी ए या ए डी ए लिखा पड़ा है, ये भी नहीं लिखना। डी से ई, डी ई, ऐसा तो अभी नहीं हुआ है, डी ई कहीं पर भी नहीं आया, तो हम यहाँ लिख देंगे डी ई, ठीक है। तो ये हमारे पास डी की भी टर्न आ चुकी है। अब ई, ई लास्ट पॉइंट होता है, ई से देखो, ई से अगर आप देखोगे तो सारे ही आ चुके हैं। ई से ए देखो, ई, ई से ए लिख दो या ए से ई, ए की बात है वो पहले लिखा जा चुका है। इससे सिर्फ दो ही रास्ते जाते हैं, क्योंकि ई से अगर आप देखोगे तो दो ही रास्ते गए हैं, ई ए और ई डी, वो पहले ही लिखा हुआ है, ई ए और ई डी ये पहले से ही लिखा पड़ा है, ठीक है। तो बस यही आएंगे। अब हमें काउंट करना है कितने हैं, one two three four five six seven, तो कितने लाइन सेगमेंट्स हैं, सेवन। एक चीज़ हमेशा याद रखनी है कि जब आप लाइन सेगमेंट लिखते हो तो ऐसे ए और बी, मीन्स ए से स्टार्ट होके बी के घर, ए बी, ठीक है। इनके बीच में अगर आप कोमा लगा दोगे तो आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। लाइन सेगमेंट ए बी ऐसे लिखो, अब जब नेक्स्ट लाइन सेगमेंट लिखना है तो आपको कोमा लगाना पड़ेगा, फिर आप लिख सकते हो बी सी, फिर कोमा लगाना पड़ेगा, ठीक है। लिखने का तरीका आपको आना चाहिए। तो यहाँ पर क्योंकि ये फर्स्ट ही वीडियो थी और इसमें आपको मैंने कोशिश की है कि आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दूँ, तो यहाँ पर आपका ये क्वेश्चन वन हुआ है। इसमें अभी आपके पास हैं आगे क्वेश्चन भी, लेकिन मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में कराऊंगी क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो गई है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you so much.